नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे चैनल पर। आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि ग्रीन टी पीने के क्या-क्या फ़ायदे हैं, इसे कैसे बनाते हैं और ग्रीन टी को कब और कितनी मात्रा में पीना चाहिए। इससे पहले फ्रेंड्स, अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि मेरे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके पास समय से पहुंच जाए। जब बात आती है फिटनेस और हेल्थ की तो ग्रीन टी के बेनिफिट्स को नकारा नहीं जा सकता है। ये पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट्स और एंटीबैक्टीरियल गुणों से भरपूर होती है। मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करने के लिए ग्रीन टी को सबसे बेहतर ड्रिंक माना जाता है। इसमें मिनरल्स और कई पोषक तत्व भी पाए जाते हैं जो आपको कई तरह की बीमारियों से बचाने में मदद करते हैं। अगर चाय के सबसे हेल्दी ऑप्शंस की बात की जाए तो इसमें सबसे पहले ग्रीन टी का नाम आता है। यूँ तो ग्रीन टी को हमेशा ही वज़न कम करने से जोड़कर देखा जाता है, लेकिन इसके अलावा भी इसके कई सारे स्वास्थ्य लाभ हैं। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं ग्रीन टी के बेनिफिट्स के बारे में। For weight loss, green tea में कैलोरी की मात्रा ना के बराबर होती है। इसमें कैफीन और कैटेचिन पाया जाता है जो एक तरह का एंटीऑक्सीडेंट है। यह फैट को बर्न करने में मदद करता है। अगर आप रोज़ाना नियमित रूप से ग्रीन टी का सेवन करते हैं तो इससे आपका मेटाबॉलिज्म तेज होता है, जिससे ज़्यादा चर्बी बर्न करने में मदद मिलती है। वज़न कम करने के लिए ग्रीन टी के सेवन के अलावा भी आपको अपनी लाइफस्टाइल में कुछ बदलाव करने ज़रूरी होते हैं, जैसे कि एक्सरसाइज और सही डाइट लेने से वेट लॉस जल्दी होता है। ग्रीन टी इसमें सिर्फ एक सहायक का काम करती है। फॉर डायबिटीज़, डायबिटीज़ में ग्रीन टी पीना बहुत अच्छा माना जाता है। ग्रीन टी में एंटी डायबिटिक गुण होते हैं। इसमें मौजूद पॉलीफेनॉल शरीर में ग्लूकोज लेवल को संतुलित करते हैं। टाइप वन और टाइप टू दोनों तरह की डायबिटीज़ में ये फ़ायदेमंद है। फॉर हार्ट, ग्रीन टी के सेवन से ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल का स्तर संतुलित रहता है। इसमें मौजूद टैनिन शरीर में एलडीएल यानी बैड कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने में मदद करते हैं और गुड कोलेस्ट्रॉल यानी एचडीएल की मात्रा को बढ़ाते हैं। बैड कोलेस्ट्रॉल का लेवल शरीर में बढ़ने से हार्ट डिसीज होने की आशंका बढ़ जाती है। इसके अलावा ये ब्लड क्लॉटिंग होने से बचाते हैं और ब्लॉकेज को भी दूर करने में मदद करते हैं, जिससे हार्ट अटैक या स्ट्रोक होने का खतरा कम हो जाता है। फॉर कैंसर, ग्रीन टी में पॉलीफेनॉल जैसे कैटेचिन्स का स्तर अधिक होता है, जो कैंसर कोशिकाओं को मारने में मदद करता है और उन्हें बढ़ने से भी रोकता है। यहाँ तक ये ट्यूमर की ग्रोथ को भी बढ़ने से रोकती है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स विभिन्न प्रकार के कैंसर होने के जोखिमों को कम करता है।
फॉर ओरल हेल्थ, मुंह के संक्रमण या मुंह से संबंधित किसी भी अन्य समस्या से बचने के लिए ग्रीन टी पिएं। इसमें मौजूद फ्लोराइड और पॉलीफेनॉल्स ओरल हेल्थ के लिए बेहद उपयोगी हैं। इसके नियमित सेवन से दांत मजबूत बनते हैं और दांतों में कीड़े लगने की संभावना भी कम हो जाती है। इसके अलावा ये सांसों की बदबू और बैक्टीरियल प्लाक को जमने से भी रोकती है। फॉर डाइजेशन, ग्रीन टी पाचन क्रिया को दुरुस्त व बेहतर बनाने में सहायक है। इसमें मौजूद कैटेचिन गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट में अच्छी तरह से अब्जॉर्ब हो जाती है और पेट से संबंधित रोगों से लड़ने में मदद करती है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स, विटामिन बी, सी और ई पाचन तंत्र को सही तरह से कार्य करने के लिए प्रेरित करते हैं। For brain and stress, green tea में मौजूद कैफीन और एल-थेनाइन चिंता को कम करने के साथ-साथ ब्रेन की फंक्शनिंग में भी सुधार करती है। इसके सेवन से ब्रेन की पावर बढ़ाई जा सकती है। ये मेमोरी बढ़ाने में मदद करती है। इसे पीने से माइंड में डोपामाइन नामक केमिकल निकलता है जो खुशी का एहसास कराता है। इससे तनाव दूर होता है। इसमें मौजूद बायोएक्टिव कंपाउंड्स के कारण न्यूरॉन्स पर पॉजिटिव इफेक्ट्स हो सकता है, जो अल्जाइमर और पार्किंसन जैसी बीमारियों की वजह से होने वाले नुकसान को भी कम करती है। फॉर स्किन, स्किन के मामले में ग्रीन टी स्किन को ज़रूरी हाइड्रेशन देती है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स बढ़ती उम्र के असर को भी कम करता है, साथ ही फाइन लाइंस, डार्क सर्कल्स और एक्ने से छुटकारा दिलाने में भी मदद करता है। क्लियर और ग्लोइंग स्किन के लिए ग्रीन टी का सेवन अच्छा है। इसके अलावा आप इसे स्क्रब और टोनर के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं, जो बंद पड़े रोम छिद्रों को खोलने में मदद करता है। फॉर हेयर, बालों की समस्याओं के लिए भी आप ग्रीन टी का उपयोग कर सकते हैं। ये बालों को मजबूत करने में मदद करती है। हर रोज़ ग्रीन टी पीने से बाल झड़ने कम होते हैं और उनकी फिर से ग्रोथ भी होती है। इसके अलावा इसको कंडीशनर की तरह भी यूज किया जा सकता है, जिससे डैंड्रफ और ड्राई स्कैल्प जैसी प्रॉब्लम्स को भी कम किया जा सकता है। For immune system, green tea में विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट्स भरपूर मात्रा में होता है, जो शरीर से टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है। इसमें मौजूद कैटेचिन्स बॉडी की इम्यूनिटी बढ़ाने में उपयोगी है, जिससे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, जिसके कारण ऑटो इम्यून रोगों के होने की संभावना कई गुना तक कम हो जाती है। इसके अलावा ये एनर्जी को बढ़ाने में भी मदद करती है, जिससे शरीर एक्टिव रहता है। तो फ्रेंड्स, ग्रीन टी के फ़ायदे के बारे में जानने के बाद चलिए अब जानते हैं कि ग्रीन टी के पूरे बेनिफिट्स उठाने के लिए इसे बनाना कैसे है। सबसे पहले पानी को 80 से 90 डिग्री तक गर्म करें। पानी उबलने से जस्ट पहले वाली स्टेज तक। ग्रीन टी को कभी भी काली चाय की तरह उबालना नहीं चाहिए।
फिर एक कप ग्रीन टी के लिए एक टी बैग कप में डालें और उसमें गर्म पानी डाल के दो से तीन मिनट के लिए कप को ढक दें। ज़्यादा देर तक ग्रीन टी को पानी में रहने देने से वो कड़वी हो सकती है। अगर आप बैग की जगह लीव्स या पाउडर यूज़ कर रहे हैं तो एक टीस्पून लीव्स या पाउडर पानी में डालें। वैसे कोशिश करें लूज़ ग्रीन टी लीव्स ही यूज़ करें। इसके बाद चाय को छान लें या टी बैग को निकाल दें। ग्रीन टी को न ज़्यादा गर्म पिएं ना ही ठंडा। वैसे तो ग्रीन टी को प्लेन ही पीना चाहिए, लेकिन अगर आपको इसका टेस्ट अच्छा नहीं लगता तो इसमें थोड़ा शहद और कुछ बूंदें नींबू की मिला सकते हैं। इसके अलावा ग्रीन टी में कार्डमम, तुलसी या सिनेमन भी यूज़ किया जा सकता है। अब आप सोच रहे होंगे कि क्यों ना रोज़ पाँच से छः कप ग्रीन टी ली जाए, जिससे इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदे हों, लेकिन आपकी यह सोच बिल्कुल गलत होगी। रोज़ाना एक से दो छोटे कप लगभग डेढ़ सौ एम एल से दो सौ एम एल ग्रीन टी का सेवन किया जा सकता है। एक दिन में तीन कप से ज़्यादा ग्रीन टी का सेवन नहीं करना चाहिए, वरना फ़ायदे की जगह इसके नुकसान भी हो सकते हैं। अगले वीडियो में हम जानेंगे ग्रीन टी के साइड इफ़ेक्ट्स, किन किन लोगों का इसका सेवन नहीं करना चाहिए और कब कब ग्रीन टी नहीं पीनी चाहिए। अगर आप चाय को अपने स्वास्थ्य के लिए पीना चाहते हैं तो इसका सही समय में पीना बहुत ज़रूरी होता है। तो चलिए जानते हैं ग्रीन टी के अधिकतम लाभ के लिए इसे पीने का सही समय क्या है। ग्रीन टी तभी ज़्यादा फायदेमंद होगी जब आप इसे खाना खाने से एक घंटे या दो घंटे पहले पिएं, जैसे आप डिनर से दो घंटे पहले इसे पी सकते हैं। अगर आप नाश्ता या खाना खाने के बाद ग्रीन टी पीना चाहते हैं तो कम से कम एक घंटे का गैप रखें, जैसे आप ग्रीन टी को दो मील के बीच में भी ले सकते हैं। अगर आपने ब्रेकफास्ट साढ़े आठ पे किया है तो आप 10 से 11 के बीच कभी भी ग्रीन टी ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, देखा आपने कि अगर ग्रीन टी को सही तरीके, सही मात्रा और सही समय पर पिया जाए तो इसके कितने फ़ायदे हैं। उम्मीद करती हूँ कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। इसी तरह मेरे वीडियो से जुड़े रहने के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें। जल्द ही मिलती हूँ ऐसी ही जानकारी के साथ, तब तक के लिए be healthy and take care.